Hi guys, welcome to current affairs funda. Friends, इस वीडियो में हम जनवरी से अक्टूबर 2020 तक की इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स एंड इंडिसेस देखेंगे, साथ ही इंडिया की रैंक भी डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, ये एक ऐसा टॉपिक है जो civil services, PCS exams, banking, railways और एसएससी इन सभी एग्जाम्स में पूछा जाता है, इसलिए आप इस टॉपिक को अच्छे से कवर करें और आपके SBI CLERK MAINS exams में यहाँ से एक क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा। तो बिना ज़्यादा समय लिए करते हैं शुरुआत इस वीडियो की। तो मैं हूं आपके साथ Abhishek Sharma. World happiness report 2020 friends, इसको जारी करता है United Nations Sustainable Development Solutions Network और इसमें फर्स्ट रैंक है फिनलैंड की और इंडिया की इसमें रैंक है वन फोर्टी फोर्थ और अफगानिस्तान इसमें लास्ट में है one fifty third. Energy transition index 2020, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसका हेडक्वार्टर्स है कोलोनी इन स्विट्जरलैंड और स्वीडन की इसमें फर्स्ट रैंक है और इंडिया की रैंक है seventy fourth. Travel and tourism competitiveness index 2019 friends देखिए ये इंडेक्स सितंबर 2019 का है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि देखिए अभी हाल ही में जो यूपी पीसीएस का एग्जाम हुआ है 11 अक्टूबर को, तो उसमें भी यहाँ से देखिए क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर केवल ये पूछा गया है कि travel and tourism competitive index कौन जारी करता है, तो इसका आंसर होगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। तो इसकी रैंक भी देख लेते हैं, इंडिया इसमें थर्टी फोर्थ रैंक पर है और स्पेन ने इसे टॉप किया है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन किसी भी तरह से पूछा जा सकता है, या तो ऐसे पूछ सकते हैं कि इंडिया की रैंक क्या है, या फिर आपको रिपोर्ट दे देते हैं और पूछ लेते हैं कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसको जारी करता है। आगे बढ़ते हैं, ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही इसको जारी करता है और ये अब की बार first ever global sociality mobility report, ठीक है, तो ये पहली रिपोर्ट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जो इसने इस बार इस तरह की रिपोर्ट को जारी किया है। तो इसमें इंडिया सेवेंटी सिक्स नंबर पर है और डेनमार्क ने इसे टॉप किया है। ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2020, तो इसे जारी किया है कुशमैन एंड वेकफील्ड ने और चाइना इसमें पहले नंबर पर है और इंडिया इसमें तीसरे नंबर पर है। The global startup ecosystem report 2020, तो फ्रेंड्स इसमें जो है सिटीज़ के बारे में बताया गया है, ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम किस सिटी में कितना अच्छा है। तो सिलिकॉन वैली जो कि कैलिफोर्निया में है in United States, first rank है इसकी, और बेंगलुरु इसमें ट्वेंटी सिक्स्थ रैंक पर है। और फ्रेंड्स रनर अप्स कैटेगरी में दिल्ली इसमें थर्टी सिक्स नंबर पर है। और अगर इमर्जिंग इकोसिस्टम्स की बात करें तो मुंबई इसमें फर्स्ट रैंक पर है। Global real estate transparency index 2020, तो फ्रेंड्स इसे जेएल ने जारी किया है और इसमें यूनाइटेड किंगडम की फर्स्ट रैंक है और इंडिया की रैंक है इसमें thirty fourth. Environmental performance index 2020, इसको जारी किया है येल यूनिवर्सिटी ने, कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ मिलकर। तो इसमें डेनमार्क फर्स्ट नंबर पर है और इंडिया है वन सिक्सटी एट्थ नंबर पर।
World press freedom index 2020, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है और इसका हेडक्वार्टर्स है पेरिस में इन फ्रांस, और इसमें नॉर्वे फर्स्ट नंबर पर आया है और इंडिया आया है 142वें नंबर पर। डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री इंडेक्स 2020, तो इसको जारी किया है world federation of direct selling associations ने, और इसमें यूएसए फर्स्ट नंबर पर है और इंडिया है इसमें 15वें नंबर पर, fifteenth position. Global peace index 2020, तो इसको जारी करता है institute for economics and peace, जो कि सिडनी बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, और इसमें आइसलैंड फर्स्ट रैंक पर है, इंडिया है इसमें एक सौ उनतालीसवें नंबर पर और अफगानिस्तान है इसमें सबसे लास्ट में एक सौ तिरसठवें नंबर पर। ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है जर्मन वॉच। और फ्रेंड्स जो क्लाइमेट की वजह से जो भी आपदाएं आती हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा जो अफेक्ट हुआ है वो है जापान, तो इसकी फर्स्ट रैंक है और इंडिया इसमें पांचवें नंबर पर है। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2020, इसको जारी करता है German Watch plus New Climate Institute plus Climate Action Network, और फ्रेंड्स इसमें स्वीडन फर्स्ट नंबर पर है और इंडिया है इसमें नाइन्थ नंबर पर। फीफा रैंकिंग की बात करते हैं फ्रेंड्स 2020, तो बेल्जियम इसमें फर्स्ट नंबर पर है और इंडिया इसमें 109वें नंबर पर है। फीफा का हेडक्वार्टर्स है ज्यूरिक इन स्विट्जरलैंड और इसके प्रेसिडेंट हैं गियानी इन्फेंटिनो। और फ्रेंड्स फीफा वर्ल्ड कप 2020 ये कतर में होगा, तो ये सभी फैक्ट्स आप याद रखें। Sustainable development goals index 2020, friends बहुत इंपॉर्टेंट इंडेक्स है, इसको आप जरूर याद रखना। इसको जारी करता है sustainable development solutions network plus Bertelsmann Stiftung. तो स्विट्जरलैंड तो इसमें स्वीडन ने फर्स्ट रैंक हासिल की है और इंडिया की रैंक है इसमें 117। Trends in world military expenditure 2019, तो फ्रेंड्स इसको जारी किया है Stockholm International Peace Research Institute ने। यूएसए की इसमें फर्स्ट रैंक है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो अपने डिफेंस पे जो खर्चा करता है वो यूएसए है, उसके बाद चाइना है और इंडिया है इसमें तीसरे नंबर पर। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Ease of doing business report 2020, इसको जारी करता है वर्ल्ड बैंक, जिसका हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी इन यूएसए, और न्यूजीलैंड इसमें फर्स्ट नंबर पर है और इंडिया की रैंक है इसमें सिक्सटी थर्ड, तिरसठवीं rank. Global gender gap index 2020, friends इसे जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और आइसलैंड इस पे फर्स्ट नंबर पर है और इंडिया इसमें 112वें नंबर पर। तो फ्रेंड्स देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने कई सारे इंडेक्स जारी करता है, आप ये सभी याद रखना। एक जगह आप लिस्ट बना लेना वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो जो ऑर्गेनाइजेशन जो जो ये रिपोर्ट अपनी जारी करता है तो उसको आप याद कर सकते हैं easily. Global intellectual property index 2020, तो इसे जारी किया है ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर ने। यूएसए की इसमें फर्स्ट रैंक है और इंडिया की इसमें रैंक है 40।
सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2019, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है WHO, UNICEF और लैंसेट मेडिकल जर्नल। फ्रेंड्स इसमें इंडिया की 77वीं रैंक है। और फ्रेंड्स जो बुरुंडी है ये lowest per capita CO2 emitter है। और फ्रेंड्स इसमें एक इंडेक्स होता है फ्लोरिसिंग इंडेक्स, इसमें इंडिया की 131वीं रैंक है। ये भी ये तीनों ऑर्गेनाइजेशन इस इंडेक्स को जारी करते हैं, तो इसीलिए मैंने इसके साथ ही इसको ऐड कर दिया है। और जो ये फ्लोरिसिंग इंडेक्स है इसमें नॉर्वे की फर्स्ट रैंक है। ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स इसे लॉन्च करता है इंस्टेड और स्विट्जरलैंड इसमें फर्स्ट नंबर पर है, इंडिया है इसमें बहत्तरवें नंबर पर। ग्लोबल हंगर हंगर इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स ये तो अभी हाल ही की है, अक्टूबर 2020 की रिपोर्ट है और इसको जारी करता है Welthungerhilfe and Concern Worldwide. तो फ्रेंड्स इसमें इंडिया की चौथ नाइन्टी फोर्थ रैंक है, चौरानवे रैंक है। और फ्रेंड्स इस रिपोर्ट के अनुसार जो भारत की पॉपुलेशन का जो 14 परसेंट है वो अंडर नरिश्ड है। और फ्रेंड्स इसमें अगर बात करें तो ये चार्ट आप देख सकते हैं, तो एक से सत्रह तक जो रैंक है वो उन कंट्रीज की है जिनका स्कोर पाँच से कम है, यानी कि जिन जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, जिनके यहाँ हंगर की इतनी दिक्कत नहीं है। ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स 2019, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, जो कि एक लंदन बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है। ये भी फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नॉर्वे की इसमें फर्स्ट रैंक है और इंडिया की रैंक है इसमें इक्यावन। ग्लोबल राइट्स इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन कॉन्फेडरेशन, जिसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स इन बेल्जियम। फ्रेंड्स देखिए इसमें रेटिंग के हिसाब से दिया जाता है, तो इसमें इंडिया की रेटिंग इंडिया को मिली है रेटिंग नंबर फाइव, इसका मतलब नो गारंटी ऑफ राइट्स। तो काफ़ी सीरियस प्रॉब्लम है इंडिया के लिए अगर इस इंडेक्स की बात किया जाए। और अगर जिसकी रेटिंग वन होती है वो बेस्ट होता है, और जिसकी पाँच या पाँच से ज़्यादा रेटिंग होती है वो वर्स्ट होता है। ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020, तो इसे जारी किया है फ्रेजर इंस्टीट्यूट, जो कि कनाडा में है, और हांगकांग की इसमें फर्स्ट रैंक है और इंडिया की रैंक है इसमें 105। इंडेक्स ऑफ इकोनॉमिक फ्रीडम 2020, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है हेरिटेज फाउंडेशन, जो कि वॉशिंगटन बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, और इसमें सिंगापुर ने टॉप किया है और इंडिया इसमें है 120वें नंबर पर। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स इसमें सिटी सिटीज़ की बात की जा रही है और इसे जारी किया है ministry of housing and urban affairs ने। और पुणे, फ्रेंड्स यहाँ पर ये यूपी गलत से लिखा है, ये क्योंकि रामपुर लिखा है तो यहाँ पर शायद ये टाइपो हो गया है। तो पुणे जो कि महाराष्ट्र में ये फर्स्ट रैंक है इसकी, इसका मतलब ये मोस्ट लिवेबल सिटी है। और रामपुर जो कि यूपी में है इसकी 111वीं रैंक है। तो आप ये यहाँ पर ध्यान रखना, ये पुणे के बाद जो यूपी लिखा है गलत लिखा है यहाँ पर।
ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020, तो इसको जारी किया है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने। इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा इन स्विट्जरलैंड और इसमें स्विट्जरलैंड की फर्स्ट रैंक है और इंडिया की रैंक है 48। हेनलेस पासपोर्ट इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है हेनले एंड पार्टनर्स। जापान का इसमें सबसे मजबूत पासवर्ड पासपोर्ट बताया गया है और इंडिया इसमें चौरासीवें नंबर पर है। अफगानिस्तान का जो पासपोर्ट है वो सबसे कमजोर है, यानी 107वें नंबर पर। स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग रिपोर्ट 2020, तो फ्रेंड्स इस रिपोर्ट को जारी किया है स्टार्टअप ब्लिंक ने और इसमें फर्स्ट रैंक है यूएसए की, यानी स्टार्टअप इकोसिस्टम सबसे अच्छा यूएसए का है और इंडिया इसमें 23वें नंबर पर है। और फ्रेंड्स इंडिया जो है वो थर्ड लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम है। और फ्रेंड्स इसमें देखिए फोर इंडियन सिटीज़ को भी इसमें जगह मिली है। बेंगलुरु इसमें चौदहवें नंबर पर है, न्यू दिल्ली पंद्रहवें, मुंबई बाईसवें और हैदराबाद छियानवे नंबर पर है। स्मार्ट सिटी इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स इसे जारी करता है institute of management development and SUTD। तो इसमें सिंगापुर फर्स्ट नंबर पर है, हेलसिंकी इसमें सेकंड नंबर पर है और ज्यूरिक इसमें थर्ड नंबर पर है। अगर इंडियन सिटीज़ की बात करें तो हैदराबाद पिचासवें नंबर पर है और न्यू दिल्ली छियासी, मुंबई तिरानवे और बेंगलुरु पिचानवे नंबर पर। तो टॉप हंड्रेड में चार सिटीज़ हैं। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020, तो फ्रेंड्स इसे जारी किया है नीति आयोग ने। फ्रेंड्स नीति आयोग से जितने भी इंडेक्सेस होते हैं या फिर और भी नीति आयोग से जो भी रिलेटेड न्यूज़ होती हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है आपके एग्जाम्स के लिए। तो देखिए इसमें एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 में देखें तो इसमें चार पिलर्स के आधार पर ही रिपोर्ट बनाई गई है और 11 सब पिलर्स हैं। तो देखिए कोस्टल स्टेट्स की बात करें तो गुजरात नंबर वन है, लैंडलॉक स्टेट्स की बात करें तो राजस्थान नंबर वन है, हिमालयन स्टेट्स की बात करें तो उत्तराखंड नंबर वन है और यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो दिल्ली नंबर वन है। यह है आपका export preparedness index 2020। Human capital index 2020, तो फ्रेंड्स इसे वर्ल्ड बैंक ने जारी किया है। सिंगापुर इसमें पहले नंबर पर है और इंडिया इसमें 116वें नंबर पर है। QS world university ranking 2021, तो फ्रेंड्स इसमें देखिए आप जो टॉप 200 हैं इसमें तीन हमारे इंस्टीट्यूट्स हैं, दो तो आईआईटीज हैं और एक है इसमें इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो कि बेंगलुरु में है। तो अगर हम देखें, आप लिस्ट में देखें, Indian Institute of Technology Bombay ये एक सौ बहत्तरवें नंबर पर है और इसके बाद फिर आता है आपका आईआईएससी बेंगलोर जो कि एक सौ पिचासीवें नंबर पर है और Indian Institute of Technology Delhi ये एक सौ तिरानवे नंबर पर है। और इस इंडेक्स में जो सबसे टॉप पर है वो है मासाचुसेट्स यूनिवर्सिटी यानी एमआईटी जिसे हम बोलते हैं, सेकंड नंबर पर है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और थर्ड पर है Harvard university.
एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स 2020, तो इसमें एशिया में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी रैंकिंग दी गई है। तो आठ इंडियन यूनिवर्सिटीज़ इसमें टॉप हंड्रेड में है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें जो सबसे अच्छी जो रैंकिंग है इंडिया की तरफ से वो थर्टी सिक्स्थ है और ये है Indian Institute of Science in Bengaluru की। और फ्रेंड्स इसमें देखिए आप चाइना की जो सिंघुआ यूनिवर्सिटी है ये सबसे नंबर वन पर है। इसके बाद चाइना की ही पेकिंग यूनिवर्सिटी सेकंड नंबर पर है और नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर ये थर्ड नंबर पर है। अब देखिए नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क यानी एन आई आर एफ। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी सारी इसमें अलग अलग कैटेगरीज बनी है। तो जैसे ओवरऑल कैटेगरीज की बात करें तो आईआईटी मद्रास इसमें पहले नंबर पर है। यूनिवर्सिटी कैटेगरी की बात करें तो आईआईएससी बेंगलोर, इंजीनियरिंग कैटेगरी की बात करें तो आईआईटी मद्रास, मैनेजमेंट कैटेगरी की बात करें तो आईआईएम अहमदाबाद, फार्मेसी डिसिप्लिन की बात करें तो Jamia Hamdard university, colleges category की बात करें तो मिरांडा हाउस, मेडिकल डिसिप्लिन की बात करें तो AIIMS New Delhi, law discipline की बात करें तो National Law School of India University, architecture discipline की बात करें तो आईआईटी खड़गपुर और डेंटल कॉलेज की अगर बात करें तो Maulana Maulana Azad Institute of Dental Science. तो ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो इनको आप याद रखना। फ्रेंड्स इसमें हमने कम से कम 34 या 35 रैंकिंग्स इसमें कवर की हैं जनवरी से लेके अब तक की। तो फ्रेंड्स ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इनकी एक लिस्ट बना लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने कई सारे इंडेक्सेस अपने जारी किए हैं, रिपोर्ट जारी किए हैं। तो फ्रेंड्स आप उनकी एक अलग लिस्ट बनाइए और उनको याद कीजिए और अपना फोकस इस पे ही मत रखिए कि इंडिया की क्या रैंक है, इस पे जरूर इस पे भी रखिए कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने कौन से रिपोर्ट को जारी किया है, ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स साथ में आप सभी Current Affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की playlist दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और फ्रेंड्स कमेंट करके जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.